तो आए ये last traversal टेक्नीक देखते हैं हमें tree दिया हुआ है और हमें यहां से post order traversal निकालना है for the given tree तो मैंने जो आपको guidelines दी थी बहाँ पर मैंने आपको पताया था जब भी हम note को third time traverse करेंगे उसको हम post order traversal में लिखेंगे ठीक हैं तो सबसे पहले वही चीज हम यहां पर करते हैं, सबसे पहले हम leaf notes को यहां पर बना लेते हैं, ठीक है, तो यह हमारी leaf notes हो जाएंगी यहां पर, यह D की हो गई, यह H की हो गई, यह J की, दो दो होगी left और right और इसी परकार G की भी होगी, तो शुरुआत हम करेंगे I से, ठीक है C जो है, वो second time हुई है, ठीक है, second time हुई है, इसके बाद हम यहां पर आए, right child पर, ठीक है, right child क्योंकि leaf note है, leaf note से जब हम फिर से वापिस जाएंगे, अब जो C है, वो हमारी third time हुई है, third time हुई है, और post order traversals में, third time valid note को जो traverse करते हैं, उसको हम लिखते हैं, that means C को हम यहां पर लिखेंगे, ठीक है, तो मैंने starting में जैसे आपको बताया था, third time हम note में कब travels करते हैं, जब right child से उपर की तरफ आते हैं, upward movement हो रही है, कहां से, right child से, ठीक है, तो C से जब हम F पे जा रहे हैं, यह left child है, that means इसका यह second movement हो रहा है, ठीक है, तो हम यहां पर आए यह second है, इ एसे फिर हम यहां पे गए, leaf note थी, यहां पिस वापस A पे आए, यह second time हुआ, A के लिए फिर right पे गए, यह leaf note थी, वापस जब A पे आए, तो अब A का third time हुआ, एका third time हुआ, इसलिए हम यहां पे A को लिखेंगे, इसके बाद वापस B पे जाएंगे, B का second हुआ, because B के left hand side से आ रहे हैं, फिर B के right child पे गए, B के right child क्योंकि leaf note थी, फिर वहां से वापस उपर आए, that means B अब जो है third time हुआ, third time हुआ, इसलिए हम यहां पे उसको लिखेंगे, जब यहां है B third time हुआ, इसके बाद वापस B से हम कहां पे उपर parent की तरफ गए, B right child था F का, और अब जो F है, वो third time encounter हो रहा है, इसलिए हम यहां पे F को लिखेंगे, ठीक है, तो पिलाल current status तक हमें यह चीज मिल चुकी है, इसके अदर F से हम कहां पे जाएंगे, I की तरफ, जब I की तरफ बढ़ है, I second time traverse हो रहा है, because left child से जा रहा है, इसके बाद हम E की तरफ आए, E पे आए, E first time हो रहा है, then E से D की तरफ आए, D से फिर इसकी leaf note पे आए, वो पेश D पे गये, D आपका second time हो रहा है, that means अब अब आपका H पे आए, H से फिर हम इसकी left hand side child पे गए, left hand side से वो पेश आए, H जो है आपका second time हो रहा है, इसके आद हम J पे आए, J सबसे first time हoren, यह आपका L mm सेय यहां पर आए जे अब second time हुआ फिर जे के राइट चैल पर गए राइट चैल नीप नोट था यहां पर गए यहां पर गए यहां पर यहां पर लिखेंगे ठीक है इसके बाद फिर हम उपर की तरफ जाएंगे अब एच जो है वह थर्ड टाइम हो रहा है बिकॉस राइट चै पर गया है यहां सबसे फिर्स से लिख टाइनगी यहां पर टोडिकाएंगे यहां सफरी को अब देखोगे राइट चैल कि तरफ गए सैंगे चाह मेंका आइए पिर्द टाइम हो रहा है लिसंती हमने यहां पर लिखा औन यहां सब्तरी को अगर आप हो गए right child है किसका आई का यहां से फिरा हो अपिस गए आई पे आई जो है अब third time हो रहा है इसलिए हमने यहां पे आई लिखा तो यह हमें post order मिल गया for the given tree देखा आपने यह हमारी आई जो था वो क्या था हमारा root node था इसलिए हम लास्ट में यहां पे आई मिल गया तो सबसे main important बात जो आपको यहां पे ध्यान रखनी है जिसको समझना है वो यह है कि pre order में सबसे first time traversal वाले को लिखेंगे in order में second time वाले को and post order में third time traverse वाले को node को हमने लिखना है तो इस तरह से अगर हमें tree दिया होगा अगर बड़ा tree दिया होगा तो इस तरह से हम in order post order pre order निकाल सकते हैं आई इसके बद हम reverse process करते हैं या तो हमें in order pre order दिया होगा या तो हमें post order in order दिया होगा तो उनसे अब हमें tree को construct करना है ये वाली problems अपने बहुत जादा encounter कियोंगे अपनी semester exams में भी but कुछ important conclusions हैं उसके लिए मेरे को आपको ये चीजे पताना बहुत जरूरी है ठीक है तो उसको skip मत करिएगा इस वीडियो को just in case अगर आपको पता भी है तो भी इनको जिरूर देखिएगा because कुछ important conclusions हैं उनको हम आपे share करेंगे तो आईए उनको देखते हैं